नई दिशाएँ में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ निधि कुमारी। बात वर्ष 2015 की है जब झारखंड के एक गाँव में पाँच युवतियों को डायन बताकर गाँव वालों ने उन पाँचों की हत्या कर दी। ये कहानी उन हज़ारों कहानियों में से एक है जो हर साल हमारे राज्य में घटित होती है, जहाँ महिलाओं को डायन बताकर या तो उन्हें मारा पीटा जाता है और कभी-कभी तो उनकी हत्या तक कर दी जाती है। हम एक तरफ आधुनिकीकरण की बात करते हैं और वहीं दूसरी तरफ डायन प्रथा जैसे अंधविश्वास में पड़कर लोगों की हत्या कर देते हैं। जहाँ एक तरफ महिलाओं को देवी मानकर उनकी पूजा की जाती है, वहीं दूसरी तरफ उन्हें निर्वस्त्र कर पीटा जाता है, मलमूत्र पिलाया जाता है, उनके साथ तिरस्कार किया जाता है। लेकिन जैसा कि हम अपने इस कार्यक्रम में कहते हैं कि अगर समस्याएँ हैं तो उसके साथ ही हमारे समाज में ऐसे लोग भी हैं जो निरंतर ऐसी कुप्रथा के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में ऐसे ही दो खास मेहमान मौजूद हैं जो पिछले 30 साल से भी ज़्यादा वक्त से झारखंड में डायन प्रथा के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, लोगों में जागरूकता फैला रहे हैं और साथ ही जो पीड़ित हैं उन तक मदद का हाथ पहुंचा रहे हैं। हम अपने स्टूडियो में स्वागत करना चाहेंगे अजय कुमार जायसवाल और साथ ही पूनम टोप्पो जी का। अब दोनों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्ते।
सबसे पहले तो हम चाहेंगे कि आप जो आपकी जर्नी रही है कि किस तरीके से हमारे राज्य में जो डायन प्रथा है उसके खिलाफ काम करना है, उसकी शुरुआत, क्योंकि जैसा कि कहा कि 30 साल से भी ज़्यादा वक्त से आप लोग काम कर रहे हैं, तो क्या इस जर्नी की शुरुआत कैसे रही? पुनः मैं आपसे शुरू करती हूँ।
अ, ये डाइन इशू है जो कि काफ़ी सामाजिक इशू है और ये पूरी तरह से समाज में जकड़ करके रखा हुआ है।
हम्म।
तो इसको लेकर के हमने जब काम शुरुआत किया था तब गाँव में ही हम पहले रहते थे और उस समय मेरी दादी को ही डाइन कहा गया था। तो उस समय क्या हुआ था कि काफ़ी गाँव में मारपीट हुआ और जिस समय हम छः सात साल के ही थे तो उस समय से काफ़ी मारपीट चल रहा था और गाँव वाले लोग पूरे के पूरे हम लोगों का गाँव परिवार को निकाल दिया गया।
अच्छा जी।
इस तरह से घटनाएँ बहुत सारे घट रही थी। तो इसको लेकर के हमने काफ़ी विरोध किया। अब विरोध करने के बाद में हमने अपने घर को भी संरक्षण किया कि ये ये सब चीज़ों को हम नहीं मानते हैं और ये सब ये सब जितने भी ओझा है, ओझा करके काफ़ी हमारे घर में तोड़ फोड़ करने लगे।
हम्म, हम्म।
यहाँ पर कोई चीज़ है तो इसको हमको खोद के निकालना पड़ेगा, कोई भूत है इसको निकालना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, इस तरह से कहने लगे। फिर हमने काफ़ी विरोध किया और इस तरह से जब देखे कि वास्तव में ये जो घटनाएँ घट रही है वो हमारे ही घर की बात नहीं है, ये और कई गा, हर गा, घर गाँव में भी कोई ना कोई महिलाओं को डाइन कह के कहा जा रहा है।
हम्म,
और ये जिस तरह से गाँव में आदिवासी समाज है वो कई पूजाएँ करती है, जैसे बाड़ पहाड़ी पूजा है तो उस पूजा में अगर वो पूजा नहीं हो पाता है दो साल तीन साल, उसमें बहुत खर्च भी आता है और वो नहीं पूजा हो पाता है तो उसके बाद में उसको किसी न किसी को लगता है कि कोई भी घटना घट रहा है या फिर किसी भी तरह से बैल मर जा रहा है, बकरी मर जा रहा है, आदमी मर जा रहे हैं, या फिर किसी का चीज़ धान वगैरह जैसे करना है, खेती करना है तो वो अच्छा से नहीं हो पा रहा है, तो उनको लगता है कि किसी न किसी डाइन कही गई महिला महिलाएँ हैं जो कि वो कुछ ना कुछ नज़र लगा रही है, कुछ ना कुछ ये कर रही है, इसी की वजह से ये सब नहीं हो रहा है। तो इस तरह से होता है। फिर वो ओझा के पास उन लोग जाते हैं, अगर कोई मर जाता है, जैसे बैल भी मर गया तो ओझा के पास जाएँगे और वो किसी न किसी महिला को चिन्हित करते हैं, करता है ओझा, और उसके बाद में उसको डलिया लेना, फिर ले जाना, फिर नौ टिप्पी ले जाना, इस तरह से चलता है।
हम्म
जो महिला चिन्हित हो जाती है उस महिला को काफ़ी बहुत ज़्यादा ही टॉर्चर किया जाता है, गाँव से निकालना, मैला पिलाना, रात में जा कर के उसको मार देना, उसको टांगे दौली लेकर के हत्या कर देना, घर में उससे बाहर निकालना, इस तरह से सामाजिक पर जो भी चीज़ें जैसे बाजार हाट हो, सामाजिक जैसे शादी ब्याह हो, छठी हो, मुंडन हो, उसमें किसी भी तरह से उसको आने के लिए नहीं दिया जाता है। जैसे किसी का भी बच्चा हो जाता है तो उसको छिपाया जाता है, तो इस तरह से कई तरह से घटनाएं घटता है। तो ये सब हमेशा समाज में ये घट रहा है।
हम्म हम्म
इसी चीज़ों को लेकर के हम लोगों ने काफ़ी काम शुरुआत किया और इसमें हम लोगों ने गांव को लेकर समझाना, ग्राम सभा में समझाना या पंचायत को समझाना, इस तरह से काफ़ी करने का प्रयास किया। लेकिन वो पंचायत में भी वही गांव के लोग हैं जो उसी परिवेश में पले हैं, उसी में रहे हैं, तो इनके तरफ से भी हम लोगों को काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें नहीं मिला।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
तो हम लोगों ने कुछ कुछ लोगों को मिला करके, जैसे थिएटर ग्रुप है तो थिएटर ग्रुप बना करके एक नाटक बनाए और नाटक भी करने का प्रयास किया, ताकि वहाँ पर जा कर के हम लोग नाटक दिखाए तो विच हंटिंग की महिलाएं क्या हैं, डायन कैसे महिला को कहा जा रहा है, डायन के लिए क्या कानून है उसको हम लोग दिखाने शुरू किया, डायन के लिए क्या सज़ा हो सकता है, इस तरह से है, डायन महिलाओं को किस तरह प्रताड़ना हो रहा है, इस तरह से हम लोग दिखाने लगे।
हम्म
तब महिलाएं क्या होती है कि वो अपने आप को डायन हमको कहा जा रहा है वो सामने भी नहीं आती है। जब हम जब नाटक दिखा करके हम लोग उसको लाने का कोशिश करते हैं, हमारा जब थिएटर बंद होता है तब वो लोग बोल, बोलते हैं कि नहीं हमको भी हमको डायन कहा, कहा जा रहा था, इस तरह से।
हम्म हम्म हाँ
तो इस तरह से हम लोग पूरे झारखंड में कई हम लोग नाटक दिखाए और नाटक के दौरान भी हम लोगों ने कई केस को हम लोगों ने सामने लाए और इस तरह से केस जब सामने लाए तो फिर जा कर के हम लोगों ने थाना में एफआईआर दर्ज करवाए।
हम्म बिल्कुल।
एफआईआर दर्ज करवाने के बाद में गांव में पंचायती करवाने की कोशिश किया। फिर पंचायती के बाद में जब महिलाओं को उसमें सारी योजनाओं से उसको वंचित कर दिया जाता है, कोई भी योजनाओं से नहीं जोड़ना है, फिर बीडीओ से, सीओ सीओ से उसका एप्लीकेशन दे करके उसका इंदिरा आवास, मुख्यमंत्री आवास योजना दिलाना, उसका जैसे वृद्धा हो गई है वो तो वृद्धा पेंशन योजना दिला, तो इस तरह से बहुत सारी ये चीज़ें हैं उसको हम लोग जोड़ते हैं ताकि महिलाओं को, और हम लोग अवेयर भी करते हैं और एक हम लोग अवेयर करने के लिए उनको ला कर वर्कशॉप करते हैं ताकि उनको उनके अंदर एम्पावरमेंट आए और हाँ अवेयरनेस आए।
हम्म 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 ये सारे हाँ, बिल्कुल ये सारे प्रोसेस रहे। हम्म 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 अवेयरनेस तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो आप अपने घर से ही आपकी शुरुआत हुई है, घर में जो देखा उससे रियलाइज़ हुआ कि इस पर काम करना बहुत ज़रूरी है।
जी हाँ। हम्म। जी। हम्म।
अजय सर, आप बताइए आपकी जो जर्नी थी उसकी शुरुआत कैसी रही?
अगर आप देखें तो एटी सेवन उन्नीस सतासी में डाइन का पहला केस मिला था, वो बोकारो ज़िले के कसमार ब्लॉक के एक गांव है, बगदा गांव है, वहाँ से बुधनी देवी करके एक महिला थी जिसको डाइन करके प्रताड़ित किया जा रहा था और उससे हमारी मुलाकात हुई, घर के बाहर वो रो रही थी। जब हम लोग बातचीत किए, हम जाके बात किए तो पता चला कि उसको डाइन कह के लोग उसको प्रताड़ित कर रहे हैं और छोटा सा कुछ पारिवारिक कलह के कारण उसको डाइन बोला जा रहा है।
हम्म, हम्म।
दूसरी केस उन्नीस सौ नब्बे में आया मानिकुई का, जो जमशेदपुर की घटना थी। तब से हम लोग इस इशू पर काम शुरू किए और हम लोग पूरे ग्रुप के साथ में, जैसे पूनम बता रही है कि हम लोग स्ट्रीट थिएटर करना, गांव-गांव में जाके नाटक करना, ये सब हम लोग काम शुरू किए और तब से हम लोग लगातार ही काम कर रहे हैं। अब उन्नीस सौ सतासी से लेकर अभी तक लगभग पैंतीस साल से ज़्यादा हो गए और हम लोग इस इशू पे काम कर रहे हैं। और इस दिशा में काम करते हुए हम लोग देखें कि इस पर कोई कानून नहीं है। मतलब अगर हत्याएं हो जा रही हैं तो धारा तीन सौ दो के तहत में केस दर्ज होता है और उसको सज़ा होती है, लेकिन इस डाइन के कहने पर कोई ऐसा कानून नहीं है जिसको लेकर सज़ा का कोई प्रावधान है।
हम्म, हम्म।
फिर हम लोग कैंपेन शुरू किए और उन्नीस सौ निन्यानवे में डायन प्रथा प्रतिषेध अधिनियम बिहार में हम लोगों ने पास कराया, जिसमें राबड़ी जी वहाँ मुख्यमंत्री हुआ करते थे। फिर जब झारखंड बिहार से अलग हुआ तो फिर उन्नीस सौ दो हज़ार एक में झारखंड में सेम कानून को यहाँ अडॉप्ट कर लिया गया और फिर यहाँ एक कानून पास हुआ।
हम्म, हम्म।
मतलब अगर कोई भी औरत को डायन कह के प्रताड़ित करते हैं तो कानून के दायरे में वो आएगा और वो कानून के दायरे में आने के बाद उसको केस दर्ज कर सकते हैं। तो यहाँ से हम लोग का सफ़र शुरू हुआ, जहाँ उन्नीस सौ निन्यानवे हम लोग कानून बनाए, दो हज़ार एक में एडॉप्शन किया, उसी कानून को एडॉप्ट करवाए झारखंड में। उस समय अर्जुन मुंडा जी कल्याण मंत्री थे, बाबूलाल जी मुख्यमंत्री थे झारखंड के।
हम्म।
तो इस तरह से करके हम लोग का सफ़र वो शुरू हुआ और लगातार ही हम लोग गांव पे, गाँवों के साथ में अवेयरनेस करना, प्रोग्राम करना, जागरूकता करना, कितने कितने केसेस हो रहे हैं, कितने कहाँ कहाँ किस ज़िले में घटनाएं घट रही हैं, ये सब लगातार हम लोग साथ में काम करना। फिर उसको कंपनसेशन देना, कंपनसेशन कैसे दिलाया जा सकता है, तो फिर झालसा के साथ मिल के उसको फिर जो केस दर्ज हुआ उस केस दर्ज का फिर कॉपी झालसा में देना, फिर उसके साथ कंपनसेशन का, इन सब इन सब चीज़ों में साथ में हम लोग काम करते हैं। और इंडिया विच हंटिंग करके एक हमारा नेटवर्क भी है जो पूरे साउथ एशिया लेवल पर एक नेटवर्क है जहां हम लोग काम कर रहे हैं, जिसमें दिल्ली के कोई ऑर्गेनाइजेशन है, पूरे ऑल ओवर इंडिया के सारे स्टेट के कुछ न कोई, कोई न कोई लोग जुड़े हैं और उसके साथ मिल के हम लोग सारा काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
इस पर ये कंटिन्यूसली चल रहा है।
बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा कि झारखंड में भी 2001 में लॉ लाया गया विचक्राफ्ट के अगेंस्ट, तो अगर उस कानून की ही बात करते हैं तो उसमें क्या किस तरीके के प्रावधान हैं अगर किसी को डायन बता दिया जाए या किसी के साथ प्रताड़ना की जाए तो?
देखिए, उन्नीस सौ निन्यानवे में जब कानून पास हुआ था तो अनान फनान में कानून ड्राफ्ट हुआ और कानून ड्राफ्ट होने के बाद वो कानून पास हो गया। लेकिन उसमें जो चार तरह के धाराएं हैं, धारा तीन, चार, पाँच, चार, छः, चार तरह के धारा के अंतर्गत में सज़ा का प्रावधान है, लेकिन उसमें बहुत ही मिनिमम सज़ा का प्रावधान है।
हम्म,
अगर आप देखें धारा तीन में जो है वो तीन महीने की सज़ा है और मैक्सिमम एक हज़ार रुपये जुर्माना है। मतलब अगर कोई किसी औरत को गांव में कोई डायन करके पहचान करता हो और वो औरत जाके थाना जाती है, थाना जाके वो केस फाइल करती है, तो उसको मैक्सिमम <clears throat> माने मैक्सिमम उसको मात्र तीन महीने की सज़ा है और उसको एक हज़ार रुपये जुर्माना है।
हम्म,
तो धारा तीन में ये कहता है। धारा चार में आप जाएँगे तो प्रताड़ना करने के हर्जाना है। अगर किसी को डायन करके पहचान हम करते हैं और उसको प्रताड़ना करते हैं तो उसको उसको लेकर भी छः महीने की सज़ा है और दो हज़ार रुपये जुर्माना है। और धारा पाँच जो है डायन प्रथा प्रतिषेध अधिनियम 2001 जो यहाँ झारखंड में लागू हुआ, उसमें धारा पाँच कहता है डायन की पहचान करके दुष्प्रेरण करना। अगर किसी औरत को हम डायन की पहचान करते हैं और उसको लेकर कोई षड्यंत्र रचते हैं, कोई दुष्प्रेरण करने के लिए प्रयास करते हैं, लोगों को जमा करते हैं, जुटाते हैं और प्लानिंग करके अगर कुछ करते हैं तो उसके लिए तीन महीने की सज़ा है और एक हज़ार रुपया जुर्माना है।
हम्म, हम्म,
धारा छः जो है वो थोड़ा सा उसमें ज़्यादा सज़ा का प्रावधान उसमें है, डायन की उपचार करना। अब देखेंगे झारखंड में ज़्यादातर जो डायन महिलाओं को कहा जाता है तो उसमें ज़्यादातर लोग <clears throat> तब विश्वास करते हैं जब उसको ओझा आइडेंटिफाई कर देता है।
हम्म,
ओझाओं को हम लोग विच डॉक्टर बोलते हैं, वो डायनों का डॉक्टर है, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ गांव में स्वास्थ्य सुविधा है नहीं और डॉक्टर्स अवेलेबल है नहीं, प्राइमरी पीएचसी वगैरह सीएचसी वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसमें डॉक्टर नर्सेस उतना उपलब्ध नहीं होते हैं, जिसकी वजह से लोग ज़्यादातर ओझा पर ज़्यादा विश्वास करते हैं।
हम्म, हम्म,
और लोगों को मानना है कि ओझा जो है वो सीधे ऊपर वाले से, भगवान से डायरेक्ट उसका कांटेक्ट है और वो ओझा के पास जाते हैं और ओझा उसका झाड़ फूक करता है, देखता है और फिर वो डलिया देख के वो तय करता है कि हाँ उस गांव में किस औरत को, कौन सा औरत है जिसको डायन लोग सोच रहा है कि ये डायन है।
अच्छा।
फिर वो दूसरा डेट देता है, तीसरा डेट देता है।
हम्म, हम्म,
इस बीच में ओझा अपना एजेंट एजेंट भेज के गांव में पूरा हुलिया पता कर लेता है कि किस औरत को ये लोग इंगित करते हैं, किस औरत को डायन कहना चाहते हैं। तो ऐसे स्थिति में धारा छः डायन प्रथा प्रतिषेध अधिनियम कानून जो है 2001, उसमें धारा छः जो है उसमें डायन की उपचार के लिए सजा है, जिसमें एक साल की कारावास है और दो हज़ार रुपये जुर्माना है। ये सीधा ओझा पर जाता है। लेकिन आप देखिए तो इसमें दो तरह के लोग हैं, एक तो ओझा है, दूसरा गुनी है। तो झारखंड में जो ओझा है वो तो पूरी तरह से वो अपने पेट पालने के लिए हड़िया दारू ये सब लेके झाड़ फूक करता है। गुनी जो होता है उसको थोड़ा बहुत जड़ी बूटी का ज्ञान होता है, तो वो जिसको सोखा हम कर सकते हैं, गुनी सोखा, तो उनका थोड़ा जब बहुत जड़ी बूटी का ज्ञान होता है तो जड़ी बूटी के माध्यम से वो ट्रीटमेंट करता है, इलाज करता है। लेकिन आजकल देखा जाता है कि ज़्यादातर वो एलोपैथिक दवा लेके भी वो ट्रीटमेंट करता है, पैरासीटामोल लेके आगे उसको बूटी बना के पीस के बुरादा बना के भी वो लोग देने लगे। तो इस तरह से चीज़ें हैं। तो <clears throat> इन सब चीज़ों को देखते हुए अगर कानून में हम लोग चाहते हैं उसका अमेंडमेंट हो, कानून में बदलाव हो, और कानून में ये देखा गया है जो कानून है, जैसे मर्डर हो गया अगर किसी, अब आप पिछले अगर आंकड़ा देखिएगा तो पिछले 26 सालों में 18 से ज़्यादा महिलाएं डायन के नाम पर मारी गई झारखंड में।
बिल्कुल।
सबसे ज़्यादा नाइन्टी, नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट महिलाएं मारी गई, टेन परसेंट पुरुष मारे गए। पुरुष इसलिए मारे गए चूँकि वो अपनी घर वाले को बचाव के लिए वो आगे आए तो उसकी हत्या हो गई। तो लगातार ऐसे घट रही है और कंटिन्यूसली ये हो रहा है। मतलब आप सोच सकते हैं 26 सालों में अगर 1800 महिलाएं मारी गई तो बहुत बड़ा आंकड़ा है अपने आप में पूरे झारखंड में।
बहुत बड़ा आंकड़ा है। और जैसा कि आपने कहा कि कानून को थोड़ा सा और सशक्त करने की ज़रूरत है, जो लॉ है उसको भी थोड़ा सा। पूनम, जैसा कि आप बता रही थी कि जब आप जाती हैं, क्योंकि ये लोग ने इसको ट्रेडिशन से जोड़ के रखा है कि ये अगर ऐसा कुछ नहीं हो रहा है तो शायद इसी की वजह से हो रहा हो, तो वो बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि लोगों ने दिमाग में बिठा लिया है कि हम जो सोच रहे हैं वो बिल्कुल सही है, हम जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है।
हम्म।
उसके बाद अगर वो कुछ गलत करते हैं, वो कुछ अपराध भी करते हैं, तो उन्हें उसका पछतावा नहीं रहता क्योंकि उनके दिमाग में बैठा है कि हमने कुछ गलत किया नहीं है। तो वहाँ पर जाकर उनको तब जागरूक करना कितना बड़ा चैलेंज है और क्या किस तरीके की आपको मतलब रिस्पॉन्स मिलते हैं जब आप लोगों से वहाँ बात करती हैं तो?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि गाँव में जो डाइन कह के अ, महिलाओं को जो मारे जा रहे हैं, पीटे जा रहे हैं, तो कोई बोझा चिन्हित कर देता है कि ये डाइन महिलाएँ हैं, जब वो इसी की वजह से, इसी के करगुनी की वजह से बहुत सारे घटनाएँ जो घट रही हैं, ये जब ओझा चिन्हित करता है तो वहाँ के लोग लोगों का जो अगर वो आते हैं, एकजुट हो जाते हैं, एकजुट होने के बाद में महिलाओं को मारना पीटना, उस घर को मारना पीटना लगता है, तो उनको लगता है कि हम ये समाज का सेवा कर रहे हैं।
हुँ।
मतलब अगर हम एक डाइन को अगर यहाँ से भगा देंगे तो हमारा समाज में क्या हो जाए कि बहुत सारे मृत्यु नहीं होगा, कोई बाल बच्चे नहीं मरेंगे, इस तरह से बहुत सारे घटनाएँ मतलब घट रहा है रहा था।
अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, जैसा कि था उनके दिमाग में है कि हम तो कुछ सही कर रहे हैं।
हाँ, कुछ सही कर रहे हैं तो उनको ऐसा लगता है, उनको लगता है कि हम एक समाज से बहुत सारा चीज़ें को हटा दे रहे हैं ताकि आने वाले दिन में कोई आदमी नहीं मरेगा, इस तरह से हो रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो इसी तरह से हम लोग ने देखा था गुमला में गाँव में एक महिलाओं को काफ़ी मारा जा रहा था, वो भरनो प्रखंड में वो वो इशू था, तो उसमें हम लोग गए थे, उसमें काफ़ी महिलाओं को मारा जा रहा था। तो वहाँ पर देखिए और उस महिला को मारना ही उनका लक्ष्य था कि आज हम लोग इसको मारेंगे।
हुँ, हुँ।
तो हम लोग उस दिन गए थे वहाँ पर, वहाँ पर जाने के बाद में हम लोग देखे वहाँ पर कि इतना भीड़ लगा हुआ है, उस महिलाओं को मारा जा रहा है।
हुँ, हुँ।
तो हम लोग वहाँ पर पूछे कि आप क्या क्या हो रहा है, तो नहीं आज इस महिला को यहाँ पर मारेंगे ताकि सेंद्रा करेंगे ताकि यहाँ से गाँव में सारा समस्या खत्म हो जाएगा। तो हम लोगों ने बोला कि क्यों इस तरह से आप घटना, क्यों ये डाइन नहीं होती है, क्यों विश्वास करते हैं, इस तरह से है। तो हम लोगों ने वहाँ पर जाके कहा कि अगर क्या आप लोग आज इस महिला को मार मार के अगर हटा देंगे, मार देंगे, आपको लग रहा है कि चलो ठीक है, आप भी हम भी सहमत है कि इस महिला को आज मार देंगे, लेकिन क्या इस महिला के मरने के बाद आज के बाद में क्या इस गांव में कोई मृत्यु नहीं होगा, क्या बैल बकरी नहीं मरेंगे, क्या बच्चे बीमार नहीं होंगे, क्या यहाँ पर हैजा डायरिया नहीं होगा?
जी, बिल
इस तरह से जब हम लोग से बातचीत करने लगे तो बहुत सारा बातचीत करने के बाद में लोगों को लगा कि अगर मारेंगे चलिए आज हम इसको हट, हटा देते हैं तब क्या नहीं मरेंगे? लोगों को नहीं नहीं, नहीं तब तो मर, मरना ही है, आदमी तो मरेगा ही मरेगा। फिर जाकर लोगों ने बोला कि नहीं सो आपका जो भी चीज़ें हैं वो हम मान रहे हैं आप लोगों का बात को, तो आप लोग जो भी चीज़ें हैं उसको बनवा लीजिए, घर में पूजा पाठ करा लीजिए, लेकिन इस महिला को हम लोग नहीं मारेंगे। तो लोगों का एक ही यही धारणा है कि हम इसको मार करके हम गाँव का भला कर रहे हैं, तो पछतावा नहीं होता है। वो लोग बोलते हैं कि अगर हम मार करके हमको जेल ले जाएगा, हम चले जाएंगे जेल, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है इस तरह से।
बिल्कुल।
और इस तरह से कानून कानून को पता नहीं है कि कानून भी है इसको लेकर के, तो वो भी उनको ज़्यादा जानकारी नहीं है।
अच्छा, जी। जागरूकता नहीं है कानून के बारे में।
थाना में भी जानकारी उतना नहीं है कि कानून को लेकर के किस किस धारा पे हम डालेंगे इस तरह से।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
तो हम लोग जब जाते हैं थाना में तो हम लोग अपना ये पम्पलेट लेके जाते हैं कि आपका डाइन का केस है, आप इसको रखिए, अब इसको रखना ज़रूरी है, ये हम लोग इसको करते हैं।
हुँ, हुँ।
तो एक चैलेंज बहुत है, थाना में भी चैलेंज है, गाँव में भी चैलेंज है, पंचायती में, ग्राम सभा में भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और ग्राम सभा में सबसे बड़ी बात है कि बच्चे और महिलाओं के प्रति कोई कोई चर्चा नहीं होता है, कोई भी चीज़ नहीं होता है।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये बहुत सारी घटना है, बहुत ही ज़्यादा हम लोगों को स्ट्रगल करना पड़ता है, तो काफ़ी मुश्किलें हैं।
ये सब कुछ मेजर बिल्कुल जो चैलेंजेस तो जैसा कि पूनम जी भी कह रही थी कि हर लेवल पे कहीं ना कहीं चैलेंज है कि आपको थाना में भी जाके अवेयर करना पड़ा है कि ऐसे ऐसे लॉ हैं आपको, फिर लोगों को जाकर अवेयर करना पड़ा है।
हाँ। हम्म।
तो अभी के वक्त कैसे कौन-कौन से ऐसे कैंपेन्स आप चला रहे हैं या क्या कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स रहे हैं लोगों को अवेयर करने के लिए?
हम लोग तो एक तो आप देखिए तो <clears throat> awareness के लिए हम लोग लगातार ही स्ट्रीट प्ले हम लोग करते हैं, नुक्कड़ नाटक हम लोग कंटिन्यूसली कर रहे हैं।
अच्छा।
गांव में जाके हम लोगों ने हर जगह हम, हम हर गांव में हम लोग कोशिश कर रहे हैं जिसमें यूथ है, अभी खास करके हम लोग यूथ पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
जो गर्ल्स हैं, जो लड़कियां हैं, बॉयज़ और गर्ल हैं, उनके साथ हम लोग काम कर रहे हैं और सखी सहेली क्लब बनाए हैं, यूथ क्लब बनाए हैं। और गाँव में ये हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम जो इस तरह से जो धारणाएं हैं लोगों के मन में, जो अंधविश्वास जो फैल रहा है, इसको कैसे ख़त्म कर सकते हैं, इस, इस दृष्टिकोण में हम लोग काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
और पूरे झारखंड में जो हमारा एक नेटवर्क है जिसमें हम लोग जुड़े हैं और नेटवर्क के माध्यम से काम कर रहे हैं, जो हम लोग जहाँ से डाटा कलेक्ट करते हैं किस ज़िले में कितनी घटनाएं घट गई। अब अगर पूरे झारखंड का अगर इतिहास देखेंगे, मतलब पिछले पाँच सालों में देखेंगे तो तकरीबन चार हज़ार केस पूरे झारखंड के चौबीसों ज़िले में डाइन के नाम पर केस दर्ज हैं, जिसमें दो हज़ार केसेस है, उस पर चार्जशीट वगैरह अभी चल रहा है, बाकी केसेस पेंडिंग है।
हम्म,
तो ये ये कंटिन्यूसली चल रहा है। तो उनके साथ में बैठ के हम लोग नेटवर्क पार्टनर के साथ में गांव में हम लोग काम कर रहे हैं, अवेयरनेस का प्रोग्राम कर रहे हैं। कहीं कुछ अगर केस आ गया तो फिर उसको थाना में ले जाके एफ I R करना है। एफ I R करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि थाना में तुरंत एफ I R होता नहीं है। तो उसको लेकर हम लोग फिर मतलब आप सोच सकते हैं कि वहाँ ऊपर में डी सी एस पी को बात करना पड़ता है तो फिर थाना में एफ I R होता है। तो इस दृष्टिकोण से भी हम लोग काम कर रहे हैं, कंपनसेशन को लेकर काम कर रहे हैं।
हम्म,
कोई घटना घट गई तो वो ऐसे ही दब के नहीं रह जाए, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। कई ऐसे केसेस है जो महिलाएं घर से घर से निकाल दिया, गांव से निकाल दिया, वो महिला दूसरे जगह जाके बसी है, उनके बच्चे बाहर चले गए हैं, गांव वाले तब तक नहीं गांव में आने देंगे।
हम्म, हम्म।
उन लोगों ने मतलब आप सोच सकते हैं मीटिंग में गांव में तय कर लिया है कि जब तक वो डेथ नहीं करेगी, जब तक वो नहीं मरेगी, तब तक गांव में उसका वो उसको हम देखना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे कई केसेस हैं, तो उनके साथ हम लोग काउंसलिंग करना, सरकार की जो योजनाएं हैं उसके साथ जोड़ के उनको सम्मान दिलाने का काम कर रहे हैं। जैसे इंदिरा आवास हो गया, वृद्धा पेंशन हो गया, इन सब जो चीज़ें हैं उसके साथ जोड़ने का हम लोग एक ग्रुप है हमारा जो पूरे हम लोग साथ में काम कर रहे हैं। हमारी ऑर्गेनाइजेशन है आशा, जिसके साथ हम लोग पिछले 20-22 सालों से जुड़े हैं, काम कर रहे हैं और उसको लेकर हम लोग काम कर रहे हैं। हमारा एक परामर्श केंद्र है जो सरायकेला में बीरबांस में है, जहाँ चुटनी महतो जी काम करते हैं, जिसको अभी पद्मश्री मिला, वो हमारी संस्था से जुड़ी हैं और संस्था के लिए बहुत गर्व की बात है, इस बार हम लोगों को पद्मश्री मिला चुटनी जी को।
हम्म।
तो वो भी वहाँ पे काम कर रहे हैं, जिसमें 40, 50, 60 महिलाएं लगातार महीने में हम लोग उनके साथ काउंसलिंग करते हैं, बातचीत करते हैं और फिर कोशिश करते हैं कि वो कैसे निपट जाए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
पहला प्रयास तो हम लोग ये करते हैं कि गाँव में बात करें। और जैसे पूनम बता रहे हैं कि हम लोग देखते हैं झारखंड में जो ग्राम सभाएं हैं वहाँ पर महिलाओं और बच्चों के मुद्दों को लेकर उतनी ज़्यादा लोग सेंसिटिव नहीं है, उस मुद्दे को चर्चा नहीं करते हैं।
हम्म, हम्म।
ज़्यादातर गाँव में ग्राम सभा में चाहे पंचायतों में जो सरकारी योजनाएं हैं उसको इम्प्लीमेंटेशन के लिए ज़्यादा बातें होती है। सामाजिक जो मुद्दा है, चाहे वो चाइल्ड मैरिज का हो, चाहे विचंटिंग का हो, चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस का हो, इस पर ज़्यादा चर्चाएँ नहीं होती है। तो हम लोग ये भी कोशिश कर रहे हैं कि इस, इस पर चर्चा हो।
और आप अगर देखेंगे अगर डायन कह के किसी की हत्या हो गई तो एक दो लोग जो अगवा होते हैं, जो सबसे आगे वार करने वाले होते हैं, वही दोषी होते हैं, उन्हीं को एफ होता है, उन्हीं को सजा होता है। लेकिन ये एक तरह से सामूहिक हत्या है, पूरे गाँव के लोग उसमें शामिल होते हैं और जो मेन लोग होता है वो छुपा हुआ रहता है, तो वो सामने नहीं आता है।
बिल्कुल।
तो हम लोग अभी एक एजेंडा हम लोग ला रहे हैं, चूँकि झारखंड में अभी पंचायत चुनाव हुए नहीं है और पंचायत चुनाव अभी होने वाला है, तो हम लोग ये पंचायत चुनाव होने से पहले जो पंचायत डायरेक्टर हैं, सेक्रेटरी है, उनसे अभी हम लोग एक पूरा एक फॉर्मेट तैयार कर रहे हैं कि पंचायत चुनाव होने से पहले जो लोग पंचायत चुनाव में खड़ा होते हैं उनको एक शपथ दिलाया जाए कि हमारे गांव में हमारे हम जिस पंचायत से उस पंचायत में किसी भी औरत को डायन नहीं कहा जाएगा, अगर कहा जाएगा तो उसके जिम्मेवार हम होंगे।
हम्म, हम्म।
तो इस पर हम लोग बातचीत कर रहे हैं और कहीं भी कोई घटना घटती है तो वो बरी हो जाते हैं, उनका वो कहीं सामने नहीं आते, लेकिन कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे उनका बहुत बड़ा भूमिका होता है। तो हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि जो कानून में जो अमेंडमेंट हो, जो कानून नया कानून बने झारखंड के लिए, जो झारखंड सरकार बना सकती है, अपने विधानसभा में कानून पास कर सकती है, तो हम लोग चाह रहे हैं कि उसमें उन लोगों को भी मतलब उस कानून में ऐसे लोगों को भी जोड़ा जाए इसके साथ जो पर्दे के पीछे छुपे हैं, या पंचायत पंचायत हो, ग्राम सभा हो, उनको भी इसमें शामिल किया जाए कि अगर आपके पंचायत में कुछ घटा है, कोई घटना घट रहा है, डायन के नाम पे हत्याएं हो रही है, मारपीट हो रही है, तो कहीं ना कहीं आप चूँकि जिम्मेवार व्यक्ति है, आपको चुन के समाज लाया है, तो आप भी एक की पॉइंट है, की पर्सन है जो आप इस मुद्दे को काम काम कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो हम लोग उसको कोशिश कर रहे हैं कि इन सब चीज़ों में कैसे हम लोग उसको समाहित कर सकते हैं और पंचायत चुनाव से पहले ये सब सारे शपथ और बाकी जो चीज़ें हैं हम लोग उसमें काम कर रहे हैं अभी।
हम्म। अम, पूनम, जैसा कि आपने कहा कि जो महिलाएं होती हैं कभी-कभी तो वो ऐस वो खुद ही मान लेती हैं कि शायद सच में हम ऐसे होंगे इसलिए डायन हैं हम, इसलिए लोग बोल रहे हैं, तो उनकी मानसिक स्वास्थ्य पे बहुत असर पड़ता है इस चीज़ का। जिस तरीके से वो, जैसा कि आपने कहा, बहुत बहुत बेरहमी से उनकी ट्रीटमेंट की जाती है। तो जब एक बार आप उनको रेस्क्यू कर लेते हो, उसके बाद उनका काउंसलिंग का कैसा प्रोसेस होता है? क्योंकि उनके दिमाग में भी ये डालने की ज़रूरत है कि आपने कुछ गलत नहीं किया है और अगर आपके साथ आगे कुछ हो तो आपको बोलने की ज़रूरत है, आपको थाने में जाकर रिपोर्ट करने की ज़रूरत है।
एक जो महिलाएं बाहर निकल जाती हैं, जिसे जिसको कहा गया डाइन है, तो उनको हम लोगों ने सेंटर एक जगह लाते हैं और उनको हम लोग चार दिन पाँच दिन एक ही साथ रखते हैं, उसको घर नहीं भेजते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और उसको ला करके हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें हैं कानून के बारे बताते हैं कि कानून ये कहता है, आपका जो ह्यूमन राइट है, आपका अधिकार क्या है, उसके बारे हम लोग उनको कन्विंस करते हैं। और एक मानव मानव होने के नाते आप क्या कर सकते हैं, अगर आप पैदा हुए हैं तो आप इसी तरह से हम लोगों को ज़िंदगी को छोड़ के नहीं जाना है, हमको कुछ ना कुछ धरती पे करके जाना है।
बिल्कुल।
आप कहीं ना कहीं अगर डाइन आपको कहा गया है तो आप कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा सक्षम है। कोई ऐसी महिलाओं को ज़्यादातर कहा जाता है जैसे कि कोई लीडर ले ली, कुछ अच्छा कर रही है, अपने पति मर गया है तो अपने भरण पोषण परिवार को कर रही है, पढ़ाना चाहती है, बेटों को आगे लाना चाहती है, बच्चों को आगे लाना चाहती है, ऐसी महिलाएं को भी काफ़ी कहा गया है डाइन।
हम्म, हम्म।
तो ऐसी महिलाएं आप जब इतना हिम्मत करके आगे कर रहे हो तो आपको आगे करने की ज़रूरत है।
तो इस तरह से उनको हम लोग ट्रेनिंग देते हैं और कई बाहर से भी कैसे बुलाते हैं।
हुँ, हुँ।
जैसे एक है अमेरिका की जुलिका जी हैं, वो हमारे यहाँ हर साल आती है और वो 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 पूरा अपने माइम के द्वारा ही, वो उसका लैंग्वेज नहीं होता है, बहुत सारा चीज़ें हैं एक्टिविटी की वजह से ही उन महिलाओं को एम्पावरमेंट हम लोग लाने का कोशिश करते हैं।
अच्छा। ओके। हुँ, हुँ।
और उनको हम लोग जितना अच्छा खाना दे सके वो अच्छा खाना देते हैं, जितना अच्छा कपड़ा वगैरह पहन सकते हैं उसके लायक का, तो उस तरह से हम लोग सारा कुछ उसको देते हैं और उसको हम लोग एक एम्पावरमेंट लाने का कोशिश करते हैं।
हुँ, हुँ।
और जितना दिन वो रहती है यहाँ पर उसको हम लोग एक आई है यहाँ पर तो उनका मजदूरी हट जाता, अगर वो घर में रहती है तो काम करती जिससे उसका जीविका चलता, तो उस तरह से हम लोग उसको कुछ ना कुछ उसको मानदेय के रूप में भी उसको हम लोग देते हैं।
हुँ, हुँ।
तो इस तरह से हम लोग उनको करते हैं। और करने के बाद में जब महिलाएँ जाती है और उनको लगता है कि हम डाइन थे, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुल करके जाती है कि वास्तव में इस तरह हम कई कई तरह स्टोरी हम लोग बताते हैं।
हुँ, हुँ।
जिस तरह से हम लोग देखते हैं कि रामायण में भी कहा गया है, जैसे कि रावण का बेटा सब मर जाता है जब युद्ध में, तब अंत में जाके कहता है कि सीता तुम डाइन हो, इसीलिए मेरे सब बच्चों को तुमने खा दिया।
हुँ, हुँ।
इस तरह से वो एक एक घास के लेके बोलती है, पावर दिखाती है कि इस, इसी की वजह से तुम मुझे छू नहीं सकते हो। तो हम लोग कई इस तरह से कथाएँ स्टोरी सुनाते हैं ताकि आप वो महिला हो जिसको आपको लड़ने की ज़रूरत है, ताकत आपके अंदर में है।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो इस तरह से हम लोग उनको बताने का कोशिश करते हैं ताकि वो महिला बहुत अपने आप को सोचती है कि वास्तव में हम जो सोच रहे थे वो गलत सोच रहे थे। कभी कभी महिला ऐसे हो जाती है कि अपने अपने ही जहर खा लेती है, कभी कभी बच्चों को लेकर के कुआं में डूब जाती है, नदी में डूब जाती है, ऐसे भी कई कई तरह से केस मतलब निकल करके सामने आता है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, मतलब बहुत सारे अलग-अलग केसेज़ आते हैं।
तो हम लोग उसको काफ़ी कोशिश करते हैं कि आप हो ज़िंदगी में तो आप एक अच्छे महिला बन कर के उभर करके सामने आओ, तो उनको आगे बढ़ाते हैं हम लोग।
बिल्कुल, बिल्कुल, आगे बढ़ने की बहुत ज़रूरत है, बिल्कुल। हुँ। अजय अ, स सर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जैसा कि अभी अगर हम फ्यूचर की बात करें कि भविष्य में कि क्या कुछ ऐसा कुछ प्रोग्राम्स लाने की आपकी तैयारी चल रही है? जैसा एक तो आपने कहा कि हम एक्ट को चाह रहे हैं कि थोड़ा उसको बदलवाएँ, उसके अलावा क्या कुछ प्रोग्राम्स है अगर हम अभी इसकी बात करें तो डायन प्रथा की?
अगर आप <clears throat> अभी वर्तमान में आप देखिए तो जैसल पी एस इस पर एक पहल कर रही है और जैसल पी एस एक कैंपेन स्टार्ट की है जिसमें हम लोग भी कहीं ना कहीं जुड़े हैं और काम कर रहे हैं।
हुँ, हुँ।
तो हम लोग ये चाहते हैं कि सरकार इस दृष्टि मतलब इस इस मुद्दे पर बहुत ही संवेदनशील सरकार को होना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा इसमें। और इसमें ग्राम सभा, क्योंकि ये जितनी घटनाएँ घट रही है गाँव स्तर पे ही है और ज़्यादातर हम लोगों ने देखे हैं जो ट्राइबल बहुल ज़िले हैं उन ज़िलों पे ज़्यादा घटनाएँ घटती है। संताल परगना साइड में थोड़ी हत्याएँ की मामला कम है, वहाँ ज़्यादा टॉर्चर होता है, लेकिन आप जैसे ही छोटनागपुर, नॉर्थ छोटनागपुर, साउथ छोटनागपुर में आएंगे तो हत्या के ज़्यादा मामला है। तो हम लोग चाहते हैं कि यहाँ पर जो है इन ज़िलों में जो ज़्यादा ज़्यादा हत्या है जिस ज़िलों में, वहाँ सरकार थोड़ा संवेदनशील होके जो ग्राम सभा है उसको थोड़ा सशक्त करना, क्योंकि सरकार का विंग है।
हुँ, हुँ।
आप आप देख लीजिए आंगनवाड़ी से लेकर आप अलग अलग जो कमेटियां हैं गांव में, उनको थोड़ा इस पर अवेयरनेस करना होगा, उनको ट्रेनिंग देना होगा। जितने भी पंचायत प्रतिनिधि जीत के आते हैं, ग्राम प्रधान चाहे जो भी जो समाज को लीड करते हैं, उनके साथ सरकार को काम करना पड़ेगा और कानून में अमेंडमेंट करके हम उसको कैसे बेहतर बना सकते हैं, इस दृष्टिकोण से सरकार को काम करने की ज़रूरत है और सरकार कर भी रही है।
हम्म, हम्म।
जैसल पी एस एक विंग है जो इसके साथ में काम करके गरिमा प्रोजेक्ट
गरिमा प्रोजेक्ट।
हम्म, गरिमा प्रोजेक्ट एक चल रहा है, बिल्कुल।
गरिमा प्रोजेक्ट में काम कर रही है, जहां हम लोग देखते हैं कि लगातार हम लोग ट्रेनिंग वगैरह हो रहा है उस पर, लेकिन ग्रासरूट लेवल पर जाके बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है और सरकार के पहल से ही होगा।
बिल्कुल, जैसा कि कहा कि अभी ग्रास रूट लेवल पे हमें और भी बहुत अ, काम करने की ज़रूरत है।
जी।
जैसा कि अजय सर ने हमें बताया भी कि हमारे पास एक लॉ है जिसके अंतर्गत अगर किसी महिला को डायन घोषित किया जा रहा है तो वो जाकर अ, थाना में जाकर इसकी कंप्लेन लिखवा सकती है। और एक बहुत बड़ा इशू है कि लोग सामने नहीं आते, महिलाएं आकर बात नहीं करना चाहती हैं। हम वेट करते हैं कि हत्या हो जाए उसके बाद कुछ एक्शन ले, तो वहाँ तक बात आने नहीं देनी है। अगर आपके आसपास भी ऐसी कोई घटना है या आपके गांव में ऐसी कुछ समस्या है तो बाहर आइए, लोगों तक जागरूकता फैलाइए। पूनम आप आई, अजय सर आप आए, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो जानकारी आपने दी उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, thank you.
इसी के साथ हमें भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार।